कैसे आप सभी लोग आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे गाई और मैं भी ठीक ठाक हूँ तो मेरी चानल पर जुन्यों आते हो तो प्लीज सस्क्राइब माई चैनल वैल आइकन के साथ में आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी तो य इसमें देखते हैं मोटर जला है कि और कोई प्राब्लम आ गई है तो वो पूरा खोल के ही समझ में आएगा कि क्या दिकत हुई है आपके कूलर में तो मैंने का ठीक है तो भाया मतलब देख रहे हैं कम सी कम उनको 20 मिनिट लग गया था पूरा कूलर और मोटर को निकालने मे तो आप ही देखेगा गाईज मेरा पूरा मोटर जल मतलब मोटर में जो मोटर में जो तार लगा होता है न वो पूरा का पूरा जल गया है तो यहां पर भाया मतलब खोल चुके हैं और मोटर निकाल के देखेंगे चेक करेंगे कि जला है कि नहीं तो आप लोग खुद से द बने रहे ना तो गाइस पता है कूलर तो मेरा आज तीन दिन हो गए है इसको जले हुए तो मोर्टर इसका बोल के लेके गया हुआ है तो उसमें दिखाया उसने खूल की पूरा तार जो लगा होता है न कापर वाला वो पूरा जल गया एकदम से काला पढ़ गया है तो लेके और भी मुझे काम है तो वर्ना मैं आज ही कर देता आपका काम लेकिन आज नहीं वो कल आ जाएंगे गोल रहे थे इतने ही टाइम तक आजाओंगा क्योंकि भी बारा बज गया बारा तक बोल गया है कल कर देंगे क्योंकि बिना कूलर के बिल्कुल भी इस घर में रहा नहीं जाता है ये छोटा सा पंखा है इसमें बहुत गर्मी लगती है इसे हवा इतनी लगती नहीं है जो ये रखा हुआ है और भाईया से मैं पूछ रही थी कितना रुपया लगेगा तो बोल रहे हैं तीन सौ में आपका काम हो जाएगा तीन सौ रुपया लग जाएंगे तो मैंने का ठीक है तीन सौ में कर दीजिया तो मैंने भाईया से बोला था उन्होंने अपना मिस्तरी भेजा नहीं तो क्योंकि बिना कूलर कुछ भी काम नहीं होना है और एक समस्या जाती नहीं है मेरी दूसरी आ जाती है फिर भी मैं मुस्करा रही हो ना क्योंकि क्या गरूं कुछ ना कुछ सही करवाना ही पड़ रहा है मुझे कहीं कुछ खराब हो रहा है कहीं कुछ खराब हो रहा है और सारी जमेदारियां है तो मेरे उपर सारे पूरे खर की क्या क्या करनारा है क्या नहीं करना तो श़ल ये वरेखें और देखते ढंस एकंड़ सार नहीं देते लिदिन उपर कि दंद आर दोए और वह जम्य लख्म देहर मोटर णाओ तो पूरा आपको एक देड़ हजार का पड़ेगा तो मेरे पास इतने अभी थे नहीं कि मैं एक देड़ हजार रुपया डाल सकूँ तो मैंने का नहीं आप इसको भरी देजे जो तार बरा जाएगा जो जल गये हैं उससे ये सीजन निकाल देता है तो बहुत अच्छी बात ह कहत रहा था भाईया कि हा निकाल देगा आप नहीं जलेगा तो चलिए फिर बने तब तक पूजा ने कद्दू की सबजी और रोटी बना डाली थी जब तक हमुधर कूलर्स देव खोल रहा था भाईया तब तक पूजा ने खाना रेडि कर दिया तो ये एनिका के लिए मैं अनिका को खिलाऊंगी और साथ में मैं भी एक रोटी खाई लूँगी फिर बरतन मैं दुपहर के शाप कर रही थी और अनिका और पूजा दोनों लोग बाहर गेट के पास बैठे हुए बाते कर रहे थे क्योंकि अंदर बहुत ही जादा गर्मी लगती है और थोड़ा बाहर हाँ पर हवा लगती है तो बैट जाते हैं गेट के हलकी हलकी सी हवा भी आती रहती है और बाते भी किया करती है दोनों लोग तो यहाँ पर हम भरतन क्लीन कर रहे हैắm और पता है अभी प्लिज आ पैंड तक बने रहना और अनिका से जो मैंने वह वीडियो कल आप लोगों ने देखी थी अनिका को नाने के घर बेजने के लिए तो ममी का कॉल आया था रात में कि उसके मामा को हम आज बेज रहे हैं तो अनिका से मतलब उस मामा ने अनिका के मामा ने अनिका से बात करी कि मैं आ रहा हूँ अनिका लेने के लिए और कल हम लोग चलते हैं और आप पढ़ाई करना ममा यहीं पर रुकेगी तो अनिका मतलब इतना टेंशन ले ली न तो मुझसे मतलब नाराज हो गई और बहुत ज़्यादा रो भी रही थी तो आप लोग देखिएगा वो उसके कहना यह है कि मैं आपको छोड़ के यहां नहीं जाओंगी और आपको भी चलना पड़ेगा ममा नहीं तो मैं नहीं जाओंगी तो वो इस तरीके से जित करके रो रही है मुझसे इतना नाराज हो गई थी कि हो मुझे मार रही है अभी आप लोग खुद से खुद देख लेना बहुत रोया है मेरा बच्चा कह रहा है ममा मैं आपके बिना वहां नहीं रह पाऊंगी मत मुझे भेजो अकेले तो आप मैं क्या करूँ मैं तो दोनों तरफ से फसी हुई हूँ क्या बात क्या है इधर देखो दोरे मौन तुम्हारा दबा जा रहा नोबिता भी दबी जारी रो रही हो तुम इधर देखो इधर बैया वो देखो नोबिता भी रोने लग गई आशू देखो नोबिता के कितने निकल रहे है इधर देखो मम्मा की तरफ देखो चा बैया इधर आप लोगों ने देखा आनिका मुझसे बहुत ही ज़्यादा नाराज है और रो भी बहुत ज़्यादा रही थी यहाँ पे बोल रही है नहीं मम्मा मैं नहीं जाओंगी और मुझे मार रही है कहरी मैं आपसे बहुत ज़्यादा नाराज हूँ आपने जो मुझे भेज दिया तो मैं कभी बात नहीं करूंगी तो मैंने बहुत ज़्यादा मनाने की कोसिस भी की लेकिन अनिका मान नहीं रही है उनका कहना यही है कि मम्मा आप चलोगे तब ही मैं चलूँगी वरना नहीं वरना मैं आपसे कभी बात नहीं करूंगी तो किए करूं मैं कुछ समझ में नहीं आ रहा है मेरा भी मन नहीं कर रहा था आपने बच्चे को भीजने का मैंने भी बहुती मुष्किल वो डिशीजन लिया था षी सलगर है तो नहीं बेज सकती हूं रहा था है कि यहां पर मेरली मेरा गेट हम सब्स 然後 उसको बंद खूलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है तू मैंने सोच इसमें फोड़ा सा तेल लगा देती हूं कर देती हूं इसकी तो क्योंकि सही हो जाएगा नहीं तो यह फिर बहुत मतलब टाइम लेता है बंद करने में तो में जब मैंने इसमें लगा दिया तो बहुत ही अच्छे से बंद होने लग गया है अभी साड़ी पांच और सामने जो पेड़ी इधर लगा हुआ मेरे घर के इसमें ही मतलब बहुत सारे लगे हुए है खाति यह आपको चीटे ने काटा आए बंद आ कि अंगा क्या लगी हुए है चो सक्ति काता है अब होँके मेरे घर गैए के सामने लगा हुआ थे्टा कि वह वह बढ़ा होके फल भी दे रहा है, गोज्ञे पपीता तोड तोड के खाया भी यहाँ कि बहुत सारे पपीता इसमें लगे हुए थे, ऑर अब लोगा की दिख रहे हैं, एक पका हुआ दिख रहा है, बाकी अभी नहीं पके हुए हैं, तो आज मेरा भी तोड़ने का मन है, कि मैं भीतोड़ू, मैं भी खाओ, मैं भी देखो इस पेड में कैसा मतलब मीठा है की नहीं है तो देखते हैं कैसे हम तोड़ पाते हैं क्योंकि मुस्किल लग रहा है और बहुत पुचाई पर लगा हुआ है तो चली गाइस तोड़ते हैं और दिखाते हैं ये ज़ा तेरे पाया लग की चंच्वेन है आशिकों की दिल गिया जैनकें वो मम्मी छोटा सा पपीता तोड़ेंगे भी देखना ये तो गाइस देख सकते हो इतने सारे पापीता लगे हुएं कुछ पाएं, बागी तो सारे के सारे कच्छे हैं और ये टाइम लेंगे इनको पकने में ज़्यादा ताइम लगेगा, मुझे लगताई एक देरह अब्ते लगी जयेंगे इनको पकने में तो चलिए हम तोड़ते हैं पपीता अब मम्मा के लिए मैं गाना काँ अनीका मुझे तो मिल भी नहीं रहा है नहीं मिलें मिल जाएंगे हरा भरा पेड में मम्मी एक छोटा सान तो वहला पपीता तोड़ने जा रही है मॉशी मॉशी चड़ो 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 मज़ा आएगा मॉशी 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 तेड़ना इला डाला मम्मी हटो करें चड़ो कैसे तोड़ू ये हरा भरा पेड जुदार है मेरे पास है जुदार बंद करू नहीं हटो हटो करें युदा हरा भरा भरा हरा भरा नहीं युदा अब यह गिरा है आप एक वो गिरा है पपिता यह गिरा है अब यह है बड़ा उचा सा पेव तोड़ लिया गाइस मुस्किल बहुत था डंडे से ना तोड़ती तो मिलता भी नहीं क्योंकि उचाई पे लगा हुआ था और उसमें बैटे हुए थी छिपली इतना मैं डर गई हूँ जब मैंने उसको उठाने की कोशिस की तो उसमें मैं मैंनЕ ०ूधी तक मैंने सवेड नहीं की उसको ढ़ा पर ऐपित काम पोजा कैने दक लिबाएथ एक कंशाने कर भात नहीं wild देखते हूं कि मीठे है की नहीं है तो चूटे-खोटे से छिविए काट ह है और आप और को भी āलाती हूं चलिए और अनीका भावर कहेल यहां पीठ में पीछी काट लिया है तो उसको पहनने में बहुत दिक्कत हो रही है बिल्कुल स्लीपर के वही पर काटा है उसने तो पहन नहीं पारी है तो नंगे पैर खेल रही है इतना बचाओ करती हूं हर एक चीज है फिर भी पता नहीं कहां से आके काट लेते हैं कुछ स और पीला भी है यह ना बिल्कुल पक चुका है और इसको में खाके देखें तो गाइज आईए आप लोग भी खाएए मीठा है थोड़ा सा मैं पूजा को दे देती हूं अनिका कह रही है मैं खाऊंगी नहीं ममा आप खालो तो मैं पूजा खाएंगे पूजा लो आके तो गाई सच में बहुत ज्यादा मीठा है मुझे बहुत अच्छा लगा खाके खाओ तो मेटा एक बार तो चली गाईज आईए खाए आके मेरे साथ पीता उल्टे हाथ से मैं खा रहे हूं क्योंकि चली में खा लेगे हूं झाल